लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएँ।
भाकपा माले द्वारा आज 11 जनवरी को दामोदरी पोखरे से निचलौल तहसील तक किसान आंदोलन के समर्थन में निकाली गई एक दिवसीय रैली व किया गया जनसभा। बता दें कि भाकपा माले एवं अखिल भारतीय किसान महासभा के आह्वान पर दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन के समर्थन में जनपद महाराजगंज के तहसील निचलौल में दामोदरी पोखरे से पदयात्रा व रैली निकालते हुए निचलौल तहसील में पहुंचकर किसानों के समर्थन में नारेबाजी की और जनसभा कर लोगों को बताया कि आज़ादी के बाद देश के किसानों ने उम्मीद किया था कि उनको जमीन एवं कृषि उपजों का उचित मूल्य मिलेगा, लेकिन देश का किसान आज भी कर्ज में जन्म ले रहा है और हर पल बढ़ रहा है, कर्ज में ही मर जा रहा है। हालत इतनी बदतर है कि प्रति घंटे दो किसान आत्महत्या करने को विवश हैं। मोदी सरकार की कृषि कानून से उनकी दुर्बस और बढ़ जाएगी, जिससे मुक्ति पाने के लिए पूरे देश के किसान और किसान प्रतिनिधि लगभग डेढ़ माह से कड़ाके ठंड में दिल्ली के चारों तरफ आंदोलन कर रहे हैं, जिससे अब तक 60 से ज्यादा किसानों की जानें जा चुकी हैं। देश के प्रधानमंत्री अंबानी के घर तो चले जा रहे हैं, लेकिन किसानों से मिलने के लिए उनके पास समय नहीं है। आठ लाख करोड़ रुपए देश के चंद पूंजीपतियों का लॉकडाउन के पहले एवं बाद में माफ किए हैं। वहीं पर प्रवासी मजदूर किसान भूख के कगार पर है और उनके साथ कर्ज वसूली किया जा रहा है, तो सरासर अन्याय है आदि बातें करते हुए भाकपा माले ने अपने ज्ञापन के माध्यम से महामहिम राज्यपाल उत्तर प्रदेश से मांग किया है कि तीनों कृषि कानून वापस लिया जाए, न्यूनतम समर्थन मूल्य को कानून बनाया जाए, स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट को लागू किया जाए। जिस तरह से पूंजीपतियों को कर्ज माफ एवं बेल आउट पैकेज दिया जा रहा है, उसी तरह से देश के गरीबों का भी महिला स्वयं सहायता समूह, पशुपालन, कुटीर उद्योग, कृषि, घरेलू बिजली का कर्ज माफ किया जाए। किसान परिवार में मरे आश्रित परिवार को कम से कम 10 लाख मुआवजा दिया जाए। मौके पर कामरेड हरिश्चंद्र जायसवाल, कामरेड महेश गुप्ता, संजय पटेल, बेचू कसौधन, रोहित प्रजापति, सुग्रीव चौहान, दूधनाथ आदि सैकड़ों लोग मौजूद रहे। SATELLITE NEWS से बैजनाथ पासवान व आलम की रिपोर्ट।